कैरेक्टर्स को हम आज स्टडी करेंगे इस हमारे video lecture थैलोफाइट्स में। आप ये स्लाइड्स देख रहे होंगे, आपको ये देख के क्या लग रहा है? क्या आप ये देख के बता सकते हैं कि इसमें रूट, स्टेम, लीफ प्लांट का कौन सा हिस्सा है? इसमें देख के ऐसा कुछ भी हमें नहीं लग रहा है। तो जैसा कि इस टर्मिनोलॉजी से ये रिफ्लेक्ट हो रहा है कि ये सारे प्लांट्स इनमें रूट, स्टेम, लीफ डिफरेंशिएटेड नहीं हैं। हम बिल्कुल देख के नहीं बता सकते कि इसमें प्लांट में रूट वाला हिस्सा कौन सा है, स्टेम वाला हिस्सा कौन सा है और लीफ वाला हिस्सा कौन सा है। तो इनिशियली वो सारे प्लांट जिनमें इस तरह की कंफ्यूजन थी, बाहर से उनकी एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी को देख के हम ये नहीं बता पाते थे कि ये रूट है, लीफ है या स्टेम है। इस तरीके के प्लांट्स को लिए हमने एक टर्मिनोलॉजी स्टार्ट करना शुरू किया और वो था थैलोफाइट्स। तो आज हम उसी को थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। इसमें थैलोफाइट्स में अगर हम थोड़ा सा इसके क्लासिफिकेशन को देखें तो हम ये देखेंगे कि इनिशियली जो प्लांट का क्लासिफिकेशन दिया गया था वहाँ पे प्लांट को दो सब kingdom में डिवाइड किया गया था, क्रिप्टोगेमी एंड फिनेरोगेमी। क्रिप्टोगेमी जो है वो प्लांट थे जिनमें सीड डेवलप नहीं हो रहे थे, जबकि फेनेरोगेमी वो प्लांट थे जिनमें सीड डेवलप होना शुरू हो गया था। अब क्रिप्टोगेमी को फर्दर आगे चल के तीन डिवीजन्स में डिवाइड किया गया था, जिसमें से एक डिवीजन का नाम था Thallophyte, और इस Thallophyte में उन सारे प्लांट्स को इंक्लूड किया गया था जिनमें body, plant body structure differentiated नहीं था, जिसमें प्लांट बॉडी को देख के हम ये ना बता पाएँ कि इसमें जो स्ट्रक्चर है वो जो है लीफ, स्टेम और रूट में डिफरेंशिएटेड नहीं है। अब इस Thallophyte में तीन क्लासेज जो हैं शामिल की गई थी, और ये तीन क्लासें थी एल्गी, fungi और bacteria. अब इसमें क्या मेरिट्स थी, क्या डीमेरिट्स थी, उस पर हम बात करेंगे, लेकिन पहले हमारे लिए ये जानना ज़रूरी हो जाता है कि जो हमारा डिवीजन क्लासीफाई हुआ है, क्रिप्टोगेमी सब kingdom को तीन डिवीजन्स में क्लासीफाई किया गया है, तो उसमें थैलोफाइटा में आखिर ऐसे कौन-कौन से जनरल कैरेक्टर्स थे जिनको शामिल किया गया था। तो अ, अ, हम अभी ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नो और एनजीओ को अभी डिस्कस नहीं कर रहे हैं, वो हम अपकमिंग video lectures में उनको हम डिस्कस करेंगे। अभी हम सिर्फ हमारा फोकस थैलोफाइट्स पे है। अब जो है हम आते हैं अ, इनके जनरल कैरेक्टर्स पे।
एंड, uh, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि किस तरीके से इनको क्लासिफिकेशन किया गया। अब आते हैं हम जनरल करेक्टर्स कि थैलोफाइटा में कौन-कौन से ऐसे जनरल करेक्टर्स थे जो कंसीडर किए गए थे उस टाइम। तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि ये जो थैलोफाइटा टर्म है ये एक वैज्ञानिक थे एंडलिकर, उन्होंने दी थी। According to, uh, two kingdom classification, two kingdom classification में दो ही किंगडम इनिशियली माने गए थे, प्लांट एंड एनिमल्स। और प्लांट, अ, किंगडम को आगे चल के किस तरीके से क्लासीफाई किया गया है ये मैं अभी प्रीवियस स्लाइड में आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ। अब इस प्लांट, अ, किंगडम के अंदर जो है एक डिवीजन या थैलोफाइटा बनाया गया था। इस थैलोफाइटा में जो एनिमल रखे, जो प्लांट रखे गए थे, इनका बॉडी स्ट्रक्चर तो जैसा कि इनके नाम से ही क्लियर है, थैलो, Thallus बॉडी था इनका। अगला अगर हम इनका सिम्टम देखें तो इसमें जो सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट सिम्टम्स था वो था कि all the thallophytes are non vascular. जैसा कि हम जानते हैं कि वैस्कुलर सिस्टम जिसमें कि जाइलम एंड फ्लोएम आते हैं वो हमारे शुरू होते हैं टाइडोफाइट्स से। तो यहाँ पे थैलोफाइट्स में जो भी प्लांट रखे गए थे इनमें वैस्कुलर सिस्टम डेवलप नहीं हुए थे। इसमें ना तो जाइलम पाया गया था ना ही फ्लोएम टिश्यू यहाँ पे डेवलप हुए थे। और एक चीज़ हमेशा याद रखना, प्लांट सिस्टम में ऐसा कोई भी थैलोफाइट्स नहीं है जिसमें वैस्कुलर टिश्यू पाए गए हों, ऐसा एक सिंगल एक्सेप्शन भी नहीं है। तो हमेशा, अ, ये बड़ा एक इम्पोर्टेंट फीचर हो जाता है। अगला अगर हम ये देखें कि इनका जो, जो Thallus बॉडी है वो किस तरह की होती है, तो हम पाएंगे कि यहाँ पे जो प्लांट बॉडी है वो हैप्लॉइड होती है, मतलब इसमें क्रोमोसोम का सिर्फ सिंगल सेट पाया जाएगा और हैप्लॉइड बॉडी होने के कारण इनका जो, अ, कंपोजिशन है वो गैमेटोफाइटिक होता है। गैमेटोफाइटिक और स्पोरोफाइटिक ये मैं यूजुअली क्लास में भी डिस्कस किया हूँ, लेकिन फिर भी मैं एक बार यहाँ पे बता देता हूँ कि जो भी हैप्लॉइड स्ट्रक्चर्स होती हैं वो गैमेटोफाइटिक होती हैं। एक, अ, ब्रीफ में अगर आपको कभी, अ, कंफ्यूजन हो तो ब्रीफ में इतना ध्यान रखिए कि जो भी हैप्लॉइड स्ट्रक्चर्स हैं वो गैमेटोफाइटिक हैं और जो भी डिप्लॉइड स्ट्रक्चर हैं वो क्या हैं, स्पोरोफाइटिक हैं। किसी कमिंग वीडियो में मैं इनके म्यूचुअल डिफरेंस को भी डिस्कस करूंगा, लेकिन अभी हमें उधर अपने टॉपिक को डाइवर्ट नहीं करना है। इसमें अगर हम एग्जाम्पल देखें कि कौन-कौन से एग्जाम्पल यहाँ मतलब प्लांट्स ग्रुप यहाँ ऐड किए गए हैं, तो हम पाएंगे कि यहाँ पे green algae, red algae, yellow green algae, dinoflagellate, cellular slime moulds and bacteria, ये जो है यहाँ पे थैलोफाइट्स में शामिल किए गए हैं। यहाँ bacteria जो है वो मेंशन नहीं किया गया है, आप यहाँ पे bacteria भी हाँ, लेके चलें। लेकिन इसमें जैसा कि हम देख रहे हैं कि यहाँ यूजुअली इनकी जो प्लांट बॉडी है वो हैप्लॉइड होती है, लेकिन इसमें कुछ एक्सेप्शंस भी हैं और ये एक्सेप्शंस आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखने हैं क्योंकि ये इम्पोर्टेंट हैं। अक्सर ये एक्सेप्शन से क्वेश्चंस आते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। हम पाएंगे कि कुछ ऐसे थैलोफाइट्स हैं जिसमें प्लांट बॉडी डिप्लॉयड भी है और डिप्लॉयड होने के कारण वहाँ गैमेटोफाइटिक स्टेज नहीं बोलते, हम वहाँ पे स्पोरोफाइटिक फेज मतलब टर्मिनोलॉजी यूज करेंगे। और वो कौन-कौन से थैलोफाइट्स हैं, तो इसमें हम देखेंगे कि ब्राउन एल्गी, डाइटम्स और एसेल्यूलर स्लाइम मोल्ड्स, ये तीन जो ग्रुप्स हैं ये डिप्लॉइड फेज में पाए जाते हैं, स्पोरोफाइटिक फेज में पाए जाते हैं। यहाँ जो डोमिनेंट फेज है वो स्पोरोफाइटिक फेज है। आगे हम बढ़ें तो हम देखते हैं कि यहाँ पे रिप्रोडक्शन में जो है तीनों टाइप का यहाँ रिप्रोडक्शन मिलेगा, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल और सेक्सुअल। यहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में यहाँ सेक्स ऑर्गन्स बनते हैं और सेक्स ऑर्गन की जो एक मेन प्रॉपर्टीज है यहाँ पे, जैसे मेल सेक्स ऑर्गन को हम एंथ्रीडिया यूजुअली बोलते हैं और फीमेल सेक्स ऑर्गन के लिए हम ऊगोनिया टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं। सबसे ख़ास तौर पे ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पे जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं वो यूनिसेलुलर हैं और इनके ऊपर कोई जैकेट नहीं होता। अब क्वेश्चन ये उठता है कि ये जैकेट क्या है। देखिए क्या होता है ना कि आप कोई भी सेक्स ऑर्गन देखोगे तो वो बिल्कुल भी नेक्ड स्टेज में नहीं होते, उनके ऊपर एक प्रोटेक्टिव लेयर्स और बहुत सारी अदर लेयर्स पाई जाती हैं। तो इस तरह की जो स्ट्रक्चर है उनको जैकेट सेक्स ऑर्गन्स कहते हैं। लेकिन थैलोफाइट्स में अगर हम देखें तो सेक्स ऑर्गन जो है वो यूनिसेलुलर हैं और उनके ऊपर किसी तरीके का इस तरीके का कोई एनवलप नहीं पाया जाता है, तो इसीलिए इनको जैकेटलेस बोला जाता है। सेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन है वो तीन टाइप का हो सकता है, आइसोगेमस, एनआइसोगेमस और ऊगेमस। आइसोगेमस में मेल और फीमेल गैमेट्स दोनों सेम मॉर्फोलॉजी को फॉलो करते हैं, बिल्कुल सेम होते हैं एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी में। एनआइसोगेमस में वो सेम नहीं होते हैं, डिफरेंस होता है और यूजुअली जो है वो मेल गैमेट्स छोटा होता है। ऊगेमस में ये जो डिफरेंस है ये बहुत ज़्यादा थोड़ा सा एनलार्ज होता है और यहाँ पे ऊगेमस में जो एक्सेल है वो बहुत ज़्यादा बड़ी और जो और यूजुअली नॉन मोटाइल होती है और जो मेल गैमेट्स है वो बहुत छोटा होता है। अब यहाँ पे आगे जो है जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा तो वहाँ पे मेल और फीमेल गैमेट्स के फ्यूजन से जो है जाइगोट बनेगा और यहाँ पे जाइगोट जो है वो आगे चल के मियोसिस में पार्टिसिपेट कर लेता है और मियोसिस में पार्टिसिपेट करने के कारण जाइगोट आगे किसी भी तरीके का एम्ब्रियो नहीं बनाता। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसलिए हमें यहाँ से एक इन्फॉर्मेशन और मिलती है कि थैलोफाइट्स की लाइफ साइकिल में यूजुअली एम्ब्रियो फॉर्म नहीं होता, ये भी आपको ध्यान रखना है। ये इसके अलावा अगर हम इसकी मोटिलिटी को देखें, मोबिलिटी को देखें कि क्या ये मोबाइल होते हैं, तो यूजुअली जो है थैलोफाइट्स जो है वो मोबाइल नहीं होते हैं, आ, लेकिन कुछ ग्रीन एल्गी, कुछ bacteria मोबाइल होते हैं, लेकिन मोस्टली अगर हम देखें तो ये नॉन मोबाइल होते हैं। ये Thallophyte जो हैं वो इनिशियली ये टर्मिनोलॉजी यूज की गई थी, लेकिन इसमें कुछ डीमेरिट्स थे और इन्हीं डीमेरिट्स के कारण बाद में इस Thallophyte को जो है टर्मिनोलॉजी को बहुत ज़्यादा यूज नहीं किया गया, लेकिन प्रेजेंट टाइम में भी ये टर्मिनोलॉजी कॉमनली यूज होती है। अब इसमें डीमेरिट्स क्या-क्या थे, तो सबसे पहले पहला डीमेरिट तो यही था कि इसमें सेम डिवीज़न के अंदर हमने प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स दोनों को क्लासिफाई कर दिया गया था। ये सबसे बड़ा एक डीमेरिट्स में से एक है इसमें। सेकंड जो डीमेरिट्स था, जैसे इसमें प्रोकैरियोट्स को अगर देखें तो bacteria इसमें रखे गए थे और बाद में जैसे एल्गी, fungi, प्रोटिस्टा जितने भी हैं ये डाइटम्स, स्लाइम मोल्ड्स, ये जो हैं ये यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म थे, तो इन दोनों को एक ही डिवीजन के अंदर रख दिया गया था थैलोफाइटा के अंदर, इसीलिए ये एक डीमेरिट्स था। नेक्स्ट जो डीमेरिट्स था वो ये था कि इसमें फोटोसिंथेटिक और नॉन फोटोसिंथेटिक दोनों टाइप के प्लांट्स को क्लासीफाई कर दिया गया था। fungi जो कि प्रेजेंट टाइम में हम इनको एक सेपरेट kingdom के रूप में पढ़ते हैं, उस टाइम इनको थैलो इनिशियली इनको थैलोफाइटा में ही क्लासीफाई कर दिया गया था। और हम जानते हैं कि जो fungi हैं वो नॉन फोटोसिंथेटिक होते हैं, जबकि इसके अंदर डाइटम्स हैं, एल्गी हैं, ये सब जो हैं फोटोसिंथेटिक प्लांट्स हैं। दूसरा, इसमें यूनि यूकैरियोटिक सिस्टम में भी यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर को इंक्लूड कर दिया गया था, जो कि अगला फिर एक ड्रॉबैक था। जैसे जो है प्रोटिस्टा, जैसे डाइटम्स है, स्लाइम मोल्ड्स हैं, ये जो है ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, लेकिन जो बहुत सारे रेड एल्गी हैं, ये जो है मल्टी सेलुलर प्लांट्स थे, तो इनको भी यू यूकैरियोटिक तो हैं ये सब, लेकिन यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर के लेवल पे ये डिफरेंस हैं। और आज के डेट में यूनिसेलुलर प्लांट्स को हम, या ऑर्गेनिज्म को हम प्रोटिस्टा में क्लास क्लासीफाई कर, कर किए हैं और मल्टी सेलुलर के लिए डिफरेंट डिफरेंट उनकी प्रॉपर्टीज़ के बेस पे अदर किंगडम बनाए गए हैं। अगला जो डीमेरिट था वो ये था कि on the basis of cell wall bacteria were considered as a plant and potent Plantae. मतलब bacteria आज की जो है हम इनको एक डिफरेंट kingdom में पढ़ते हैं, लेकिन उस टाइम इनको इसी डिवीज़न में क्लासीफाई कर दिया गया था। तो इस सेम डिवीज़न होने के कारण bacteria को भी प्लांट के इक्वल कंसीडर किया गया था। और इसमें एक इम्पॉर्टेंट प्रोटिस्टा का एक मेंबर है यूग्लीना। यूग्लीना की जो क्लासिफिकेशन पोजीशन है वो क्लियर नहीं है, क्योंकि यूग्लीना में बहुत सारे प्रॉपर्टीज ऐसे हैं जो एनिमल से मैच करते हैं, बहुत सारे कुछ प्रॉपर्टीज ऐसे हैं जो प्लांट से मैच करते हैं। जैसे अगर हम ब्रीफली देखें तो यूग्लीना जो है वो फोटोसिंथेसिस करता है, इसलिए इसको प्लांट्स होना चाहिए, लेकिन अदर पार्ट इसमें सेंसरी ऑर्गन्स पाए जाते हैं। ये जो है सेंसरी ऑर्गन्स, सेंसरी जो रिसेप्टर्स होते हैं, इस तरह की जो प्रॉपर्टी है ये एनिमल्स की होती है। और इसमें जो स्टोरेज फूड है वो भी एनिमल्स से सिमिलैरिटी शो करता है। पेलिकल का एक एनवलप पाया जाता है, ये एनिमल से सिमिलैरिटी शो करता है। तो कुल मिला के यहाँ पे ये कुछ ऐसे डीमेरिट थे जिसके कारण बाद में थैलोफाइटा को डिसकंटिन्यू किया गया। तो ये ब्रीफ में हमने आज थैलोफाइटा को डिस्कस किया। I hope कि आपको थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। Thank you.